हे एवरीवन, तो अगर आप एक सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट हो, 28 मई को आपका एग्ज़ाम होने वाला है और सेंटर आपका दिल्ली है, तो दिल्ली पुलिस ने आपके लिए एक ट्रैफिक एडवाइजरी निकाली है जो आप लोगों को स्क्रीन पर भी दिख रही होगी। तो सबसे पहले तो ये देख लो कि आप जब सेंटर पर जा रहे हो बीच में न्यू दिल्ली वाला एरिया पड़ता है या नहीं पड़ता है, क्योंकि इसके अंदर, क्योंकि हमारी नई जो पार्लियामेंट की बिल्डिंग है उसका इनॉग्रेशन भी 28 मई को ही है। बहुत सारे वी वी आई पीज़ और वी आई पीज़ यहाँ पर इनवाइटेड हैं और अच्छा खासा सेरिमोनियल फंक्शन होने वाला है, इसलिए ट्रैफिक अरेंजमेंट को स्मूथ रखने के लिए कुछ एडवाइजरी सामने आई है। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो पूरा को जो पूरा न्यू दिल्ली वाला जो डिस्ट्रिक्ट होगा उसको कंट्रोल्ड एरिया के रूप में ट्रीट किया जाएगा, मतलब कुछ ही व्हीकल्स वहाँ पे गुजरने के लिए अलाउ किए जाएंगे। पब्लिक ट्रांसपोर्ट व्हीकल्स को अलाउ किया जाएगा, सिविल सर्विसेज एस्पिरेंट्स को अलाउ किया जाएगा, पर यहाँ पर एडमिट कार्ड कैरी करना तो भाई ज़रूरी है। आप जाओगे सेंटर तो एडमिट कार्ड तो लेकर ही जाओगे, ठीक। इसके साथ साथ कुछ जो बोनाफाइड रेजिडेंट्स हैं जो उसी इलाकों में रहते हैं उनको अलाउ किया जाएगा, कुछ लेबल्ड व्हीकल और और जो इमरजेंसी व्हीकल्स हैं उनको अलाउ किया जाएगा। जो एरिया रेस्ट्रिक्टेड हैं उनकी रोड्स हैं जैसे Mother Teresa Crescent Road, Talkatora, Baba Kharak Singh Marg, Gol Dakkhana, Ashok road, Patel Chowk, Ashok road का दूसरे वाला जो पोर्शन है, विंडसर प्लेस, जनपथ, अकबर रोड, तो ये वाले जितने भी इलाके हैं, साथ साथ गोल मेठी और जीकेपी, तीन मूर्ति, मदर टेरेसा क्रेसेंट रोड, ये सारे का सारा एरिया रेगुलेटेड एरिया के अंदर आएगा। तो आप एक चीज़ याद रखना कि अवॉइड करें इन इलाकों में जाना। वैसे तो आप लोग पब्लिक ट्रांसपोर्टेशन का ही इस्तेमाल करें। दिल्ली के अंदर अगर आपका सेंटर है तो मेट्रोज आर दी बेस्ट, सबसे बढ़िया होंगी। जब उतरोगे ऑटो वाले मिल जाएंगे आपको, आपके सेंटर का नाम पुकारते हुए, उससे बढ़िया कोई है नहीं, ठीक। और बाय द चांस अपने व्हीकल से जा रहे हैं तो अपना जो एडमिट कार्ड है अगर इस इलाके से जा रहे हैं बिल्कुल अपने हाथ में रखो, दिखाओ और आगे निकल जाओ। सेंटर पहुंचने में बिल्कुल भी देरी नहीं होनी चाहिए। ये सिर्फ उनके लिए एडवाइजरी आई है जिनका सेंटर दिल्ली के अंदर है, ठीक है। सो टेक केयर कि आप लोग इस चीज़ को ध्यान करो, अपनी जर्नी उसी तरीके से प्लान करो कि आपके पास सफिशिएंट टाइम रहे जिससे कि किसी भी तरीके की इनकन्वीनियंस ना हो। All the very best guys, all the very best for your examination. छोटी सी एक अपडेट थी, तो जितने भी आपके DELHI CENTRE वाले स्टूडेंट्स हैं, दोस्त हैं, उनके साथ ज़रूर ये छोटी सी एडवाइजरी शेयर करना। Thank you for joining, take care.